हेलो दोस्तों, आज हम angrkha blouse की कटिंग करेंगे। तो इसकी लेंथ है 13 इंच। तो आप अपने कपड़े पर काटना तो अपनी लेंथ के अनुसार ही काटना। तो मैंने इसका शोल्डर 5.5 रखा है और 5.5 ही हम इसका आर्म होल रखेंगे इस तरह से, और इसका एक बॉक्स बना देंगे। और यहाँ से हम आधा इंच एक्स्ट्रा लेंगे, जिससे कि हमारा ये ब्लाउज जो बनता है उसमें झोल नहीं आएगा। यहाँ से भी हम इसे इस तरह से गोल कर देंगे। तो ये तो हमारा बैक हो गया, ये फ्रंट का हो गया। अब हम गले के निशान लगाएंगे। तो मैंने गला इसमें 2.5 इंच रखा है, लेंथ रखी है इसकी 6 इंच। इसका भी हम एक बॉक्स बना देंगे। अब हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। तो चेस्ट मैंने इसमें 30 का 7.5 रखा है, कमर 28 है तो 7 रखेंगे। अब इन दोनों पॉइंट को इस तरह से हम ज्वाइंट कर देंगे। तो मैं इसे angrkha blouse बना रही हूँ, तो मैं एक पॉइंट वाला, एक डॉट वाला 10 इंच पे लगाऊंगी डॉट का निशान। यहाँ से हम इस तरह से लाइन खींचेंगे और आधा आधा इंच, आधा इंच यहाँ से, आधा इंच हम दूसरी तरफ से लेंगे। अब इन दोनों पॉइंट को हम इस तरह से मिला देंगे इस तरह से। तो ये हमारे निशान लग गए। अब हम शोल्डर का निशान, शोल्डर को डाउन करेंगे आधा इंच इस तरह से। तो ये हमारे निशान लग गए। अब हम कटिंग करेंगे इसमें। यहाँ से हम इस तरह से थोड़ा सा इस तरह से उठाएंगे, जिससे इसका शेप बनने के बाद अच्छा आएगा।
तो मैं बैक और फ्रंट को अलग कर दूंगी। अब जो हमने आधा इंच एक्स्ट्रा जो लिया था आर्म होल की तरफ, उधर हम इस तरह से कटिंग करेंगे, थोड़ा सा नीचे की तरफ इस तरह से। यहाँ से हमारा टक्स का निशान लग जाएगा इस तरह से। मुझे इसे angrkha blouse बनाना है तो मैं यहाँ से इस तरह से भी लगाऊंगी पॉइंट, जिससे मुझे पता चल जाएगा ये हमारे इतने इंच का गला है। तो दोनों तरफ मेरे निशान लग जाएंगे इस तरह से। यहाँ से मैं 3 इंच पर निशान लगाऊंगी और यहाँ से इस तरह से मिलाऊंगी इस गले को। आप चाहते हो इसकी कटिंग अलग भी कर सकते हो, पर मैं इसी में ही इसका शेप दूंगी और इसी में ही अच्छा बन जाएगा ये इस तरह से। तो ये हमारे angrkha की कटिंग हो गई। अब हम इस पर इस तरह से काटेंगे। यहाँ से हमें जो भी शेप देना है हम दे देंगे इसमें। इस तरह से हमारे angrkha blouse की कटिंग हो गई, ऐसे बनेगा। अब हम फ्रंट की कटिंग करेंगे। फ्रंट की कटिंग करने के लिए मैंने इसमें 2.5 इंच पर निशान लगाया है चौड़ाई इसकी, क्योंकि मुझे इसे डीप गला बनाना है तो मैं इसका 9 इंच पर निशान लगाऊंगी और इसकी लेंथ ऐसे इस तरह से बॉक्स बनाऊंगी और इसी के अंदर ही मैं इसमें शेप दूंगी, जो भी मुझे शेप देना होगा तो मैं इसे इस तरह से शेप दूंगी। यहाँ से हमारा जितना हमारा वहाँ था यहाँ पे भी ऐसे इस तरह से टक्स लग जाएगा।
आधा आधा इंच पर। यहाँ से भी हम आधा आधा इंच लेंगे और यहाँ से भी आधा इंच। इन दोनों पॉइंट को हम इस तरह से मिलाएंगे और यही इसे उठाकर हम थोड़ा सा इस तरह से कट लगा देंगे, जिससे हमारा दोनों तरफ आ जाएंगे निशान। तो ये कटने के बाद इसका शेप इस तरह से आएगा बैक का। ये हमारा फ्रंट हो गया। बैक में हम पट्टी ज्वाइंट करेंगे पहले। पट्टी ज्वाइंट करने के बाद इसे हम चाहे तो पाइपिंग कर सकते हैं और या अंदर की तरफ पूरा फोल्ड कर दो, जब भी अच्छा लगेगा ये। और इसे हम इस तरह से करेंगे, यहाँ पर हम पट्टी ज्वाइंट करेंगे और पट्टी ज्वाइंट करने के बाद इसे अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। और इसी तरह से हमें इस वाले पार्ट में भी करना है, दूसरे पार्ट में भी, यहाँ से यहाँ तक। यहाँ पे हम डोरी लगाएंगे बांधने के लिए 2 इंच पर। जितनी भी हमारी कमर की फिटिंग है, शोल्डर को ज्वाइंट करने के बाद जितनी भी हमारी फिटिंग है अपनी हम फिटिंग बैठाएंगे तो हमारे angrkha blouse की कटिंग सॉरी बनकर तैयार हो जाएगी इस तरह से।
दोस्तों, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो please like, share and subscribe करें।